Hello and welcome to YouTube channel of Prince Civil Services. हम एक सीरीज चला रहे हैं जिसका नाम है UPSC previous year question paper detail analysis, जो कि हम इकोनॉमी के टॉपिक्स को लेकर हम चला रहे हैं। इकोनॉमी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आए हैं उनको हम डिस्कस कर रहे हैं। अब तक हमने 2014 तक के क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, 2015 के अंदर हमने कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, अब हम उससे आगे डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन, वो ये कि सिक्सटीन ऑफ अप्रैल 2023 को एक ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है, Prince civil service scholarship cum admission test, जिसको देकर आप ग्रेजुएशन के साथ में UPSC जैसी प्रेस्टिजियस एग्जाम की तैयारी करने का मौका पा सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चंस को। कल तक हमने जो डिस्कस किया एक बार एक बार रिकॉल कर देते हैं। पहला क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था कि अगर वुडन प्लो का जगह अगर हम स्टील का प्लो यूज कर रहे हैं तो उस केस में हमने कहा था कि ऐसे केस के हम कहेंगे कैपिटल का ऑगमेंटेशन हो रहा है, टेक्नोलॉजी का प्रोग्रेस हो रहा है। तो उस केस में वो टेक हमने बताया था कि साइंस क्या हो रहा है उसको जानना, टेक्नोलॉजी उसको अप्लाई करना। तो हमको ये पता है कि वुडन प्लो की जगह अगर हम स्टील का प्लो यूज़ करेंगे तो उसकी कैपेसिटी, उसकी जो डेंसिटी है मेटल की वो ज़्यादा होती है। उस केस के अंदर गहराई तक वो क्या कर सकता है, प्लो कर सकता है। उसके बाद में दूसरा हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था कि जो सीड विलेज कमेटी है, सीड विलेज कमेटी का क्या पर्पज़ है। तो हमने देखा था कि सीड का जो है, हमने डिस्कस किया था कि सीड रिप्लेसमेंट रेशो उसको इंक्रीज करना था। तो वहाँ पर जो साइंटिस्ट है वो प्रॉपर किसी एरिया के अंदर एक पर्टिकुलर क्रॉप की सीडिंग करेंगे और उसके बाद में वहाँ पर <clears throat> अगर क्रॉप ग्रो करते हैं तो ग्रो ग्रो करने के बाद वहाँ के फार्मर्स को साथ में लेके उनकी स्किल देंगे, उनको ट्रेनिंग देंगे, साथ साथ में एक अफोर्डेबल प्राइस पर उनको क्रॉप के लिए सीड्स अवेलेबल करवाएंगे जो कि साइंटिफिकली इंप्रूव्ड होंगे। उसके बाद में हमने तीसरा क्वेश्चन देखा था फेयर एंड रिम्यूनरेटरी प्राइस। तो हमने देखा था एफआरपी जो है उसको डिसाइड किया जाता है cabinet committee on economic affair के द्वारा, लेकिन ये इसके लिए रिकमेंडेशन दी जाती है commission for agriculture cost and price CACP। और उसके बाद में हमने देखा था जो एट कोर इंडस्ट्रीज है उसमें सबसे हाईएस्ट, इनके अंदर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट था इलेक्ट्रिसिटी। उसमें हमने देखा था सबसे ज़्यादा होता है रिफाइनरी का, उसके बाद में इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिसिटी का, उसके बाद में पेट्रोलियम का, और उस तरीके से हम टोटल आठ हमने देखा था। उसके बाद में नेक्स्ट हमने देखा था जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, उस कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में जो इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए कौन इसको डिसाइड करता है, तो हमने देखा लेबर ब्यूरो। इसके अलावा industrial worker, rural labour, agriculture labour, ये सब चीज़ें कौन डिसाइड करता है, लेबर ब्यूरो। लेकिन इन आई जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कंबाइंड है उसको डिसाइड करता है सीएसओ।
उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन में देखा था कि ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट कौन पब्लिश करता है, that is World Bank. After that हम आए थे कि जो एग्रीकल्चर ऑन एग्रीमेंट है, जो डब्ल्यूटीओ का पार्ट है, डब्ल्यूटीओ के अंदर एग्रीकल्चर ऑन एग्रीमेंट में सैनिटरी एंड फाइटोसैनिटरी मेजर्स है और इसके अलावा पीस क्लोज है। तो हमने देखा था एग्रीमेंट ऑन एग्रीकल्चर का ये पार्ट है, वो किसका पार्ट हो गया, डब्ल्यूटीओ का। नेक्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस दिया Basel three accord. Basel three accord basically banking system है, उसके अंदर स्टेबिलिटी लेकर आने के लिए। बेसिकली क्या होता है, 2007-8 के अंदर जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, यूएसए का लेहमन ब्रदर्स बैंक है, वहां पर प्रॉपर सर्विलांस नहीं होने की वजह से, उसके पास में प्रॉपर मैकेनिज्म नहीं होने की वजह से कि किस तरीके से लिक्विडिटी को मेंटेन किया जाए, जो सबप्राइम बोरोइंग वो लगातार, सबप्राइम लेंडिंग वो लगातार किए जा रहे थे, उसके कारण से फाइनेंशियल क्राइसिस आया और वो फाइनेंशियल क्राइसिस पूरे वर्ल्ड वाइड छा गया था। तो उसके कारण 2007-8 की उसी समस्या को देखते हुए 2009 के अंदर बेसल नॉर्म्स थे, उसको भी और इम्प्रूव किया गया। 2011 के अंदर इम्प्रूव इनको इम्प्लीमेंट किया गया। यहाँ पर यह कहा गया कि इनका रिस्क, रिस्क वेटेड एसेट है उसको देखना है। और अपने अगर हम बात करें इंडिया के अंदर, तो इंडिया में आरबीआई इसको मैनेज करेगा, कितना बेसल थ्री के अकॉर्डिंग आरडब्ल्यूए होना चाहिए। उसके अलावा इन्होंने काउंटर साइक्लिक बफर जैसी भी एक कॉन्सेप्ट इसने इन्वॉल्व किया, वो हम आगे देखेंगे क्योंकि एक क्वेश्चन और आएगा ट्वेंटी सेवनटीन एटीन के अंदर। वहाँ पर क्वेश्चन यही है कि अगर बात करें बेसल थ्री की, तो बेसल थ्री को इम्प्लीमेंट कौन करता है, तो यहाँ पर उसका जो किसी भी कंट्री का जो सेंट्रल बैंक है वो सेंट्रल बैंक बताएगा कि बेसल थ्री का क्या कितना परसेंट होना चाहिए, क्या क्राइटेरिया। और ध्यान रहे ये वॉलेंटरी है, इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं हो सकता कि आपको इसको अडॉप्ट करना ही पड़ेगा, कंपलसरी जैसा कुछ नहीं है, वॉलेंटरी है, कोई कंट्री इसको अडॉप्ट करना चाहे तो या फिर नहीं करना चाहे तो। तो यहाँ पर इसके अंदर क्वेश्चन या इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बैंकिंग सेक्टर की एबिलिटी जो फाइनेंशियल एंड इकोनॉमिक स्ट्रेस को इंप्रूव एंड मैनेजमेंट करने के लिए वो। उसके बाद में हमने देखा था convertibility of rupees. Convertibility of rupees का मीनिंग होगा कि रुपी का जो अदर कंट्रीज है उस अदर कंट्री के अंदर कन्वर्जन, उसकी करेंसीज में कन्वर्जन होना, डॉलर है, येन है, पाउंड स्टर्लिंग है, उस केस के अंदर। हमने ये भी देखा था कि यहाँ पर क्या है, जो करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट है उन दोनों के बिहाफ पर किस तरीके से रुपीस कन्वर्ट हो रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे current account convertibility and capital account convertibility. फिर हमने देखा था कि इंडिया के अंदर करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी तो फुल है, लेकिन कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी की बात करें तो कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी बहुत लिमिटेड स्कोप के अंदर है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हमने देखा था कि जैसे जैसे बजट डेफिसिट है वो अगर इंक्रीज हो रहा है तो बजट डेफिसिट को रिड्यूस करने के लिए क्या किया जाए। हमने इसमें देखा था कि बजट डेफिसिट बेसिकली गवर्नमेंट का टोटल इनकम और टोटल एक्सपेंडिचर उन दोनों का डिफरेंस है। अगर हम इनकम की बात करें तो इनकम होता है जो revenue receipt and capital receipt. Expenditure की बात करें तो revenue expenditure and capital expenditure. तो उस केस के अंदर अगर हमको गवर्नमेंट का बजट डेफिसिट रिड्यूस करना है तो या तो हमको इनकम को इंक्रीज करना होगा या फिर एक्सपेंडिचर को कम करना होगा। इनकम को इंक्रीज करने के तरीके क्या हैं, रेवेन्यू रिसिप्ट को इंक्रीज कर दो या फिर कैपिटल रिसिप्ट को इंक्रीज कर और या फिर एक्सपेंडिचर की हम बात करें तो एक्सपेंडिचर भी हमको क्या करना होगा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कम करो तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में कई सारे पार्ट होते हैं, सैलरी एक्सपेंडिचर हो जाता है, इसके अलावा जो बाकी जो डे टू डे एक्टिविटीज़ के लिए सैलरी वगैरह है या फिर जो भी आर्मी वगैरह है, आर्मी के लिए जो भी इक्विपमेंट्स वगैरह उनको रिन्यू करवाना है, ये सब चीज़ें हो गई, या फिर सब्सिडी वगैरह हो गई, ये एक्सपेंडिचर का पार्ट है। तो हम देखेंगे या तो हमको रिड्यूसिंग रेवेन्यू एक्सपेंडिचर पहला ऑप्शन, या फिर सब्सिडी को कम करना, तो वन एंड थ्री इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद में हमने नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस किया था कि अगर हम बात करें इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की, तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की हमने पहले ये बताया था कि इन्फ्लेशन का मीनिंग है कि डे टू डे एक्टिविटी या फिर मंथली या फिर एनुअली हम देखेंगे तो जो प्राइस है, बास्केट ऑफ गुड्स का प्राइस है, वो अगर इंक्रीज हो रहा है तो उसको हम कहेंगे इन्फ्लेशन। और उसके बाद में हमने देखा था इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का काम गवर्नमेंट और आरबीआई दोनों करते हैं। आरबीआई जो कंट्रोल करता है इन्फ्लेशन को वो अपनी मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू करता है और गवर्नमेंट फिस्कल पॉलिसी के थ्रू करता है। और गवर्नमेंट जब फिस्कल पॉलिसी का यूज़ करती है तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट होते हैं, या तो प्रोडक्शन एक्टिविटी को बढ़ाना, या फिर इसेंशियल कमोडिटी एक्ट का यूज़ करना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को मैनेज कर मैनेज करना। अगर मान लो किसी कमोडिटी का प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो उसका एक्सपोर्ट कम कर देना या फिर बैन कर देना या फिर या फिर इम्पोर्ट को इंक्रीज करना, और या फिर यह है कि उसकी ब्लैक मार्केटिंग नहीं हो, उसकी होर्डिंग ना हो, उसको कंट्रोल करना, या फिर गवर्नमेंट अपने एक्सपेंडिचर को कम कर दे। तो ऐसे केस के अंदर हम ये कहेंगे इन्फ्लेशन को मैनेज करने का काम गवर्नमेंट का और आरबीआई दोनों का है, that is government of India and RBI. केवल गवर्नमेंट का नहीं है और केवल आरबीआई का नहीं है, दोनों का मिलकर ये काम किया जाएगा। और साथ में क्या होगा, अगर हमको इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है तो डेफिनेटली हमको क्या करना होगा, जो मार्केट के अंदर लिक्विडिटी का जो सप्लाई हो रहा है उस लिक्विडिटी के सप्लाई को हमको क्या करना है, डिक्रीज करना है। सर्कुलेशन मनी का उसको क्या करना है, डिक्रीज करना है। ऐसे में उसका आंसर हमने देखा था सी हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था कि जो इंटरनेशनल लिक्विडिटी है उसका मीनिंग क्या है। इंटरनेशनल लिक्विडिटी का मीनिंग है कि इंटरनेशनली एक्सेप्टेबल जो मनी है, जिसको हमने कहा हार्ड करेंसी, डॉलर है, येन है, पाउंड स्टर्लिंग है, ये सब चीज़ें, इनका होना। अगर ये नॉन अवेलेबल है दैट मीन्स इन करेंसीज का अवेलेबिलिटी कम हो रहा है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा अपना सी। उसके बाद में हमने नेक्स्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था, यहाँ से हमको अब नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करना है कि जो फाइनेंस कमीशन, कल हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि हम बात करें फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन, क्योंकि देखिए क्वेश्चन 2015 का है। अब तो क्या हो रहा है, जो फाइनेंस कमीशन की अगर हम बात करेंगे तो अभी तक 15 या फिर 15 फाइनेंस कमीशन अब चल रहा है। ये फाइनेंस कमीशन था, ये 2015 टू 2020 के लिए था। तो जब उस समय फाइनेंस कमीशन ने अपनी रिकमेंडेशन दी ही थी, उस समय का ये क्वेश्चन है। तो यहाँ पर क्या था, ट्वेंटी फोर्टीन्थ का जो फाइनेंस कमीशन है, सॉरी फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन है और थर्टीन फाइनेंस कमीशन है, उसमें एक डिफरेंस आया था। थर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन के टाइम पर क्या था कि जो, जो स्टेट को जो ग्रांट दी जानी है, जितना भी सेंट्रल का जो डिविजिबल पूल है उससे, उस समय 32% था, लेकिन फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने इसको 32 से सीधा कितना कर दिया था, 42%। और अगर हम बात करें फाइनेंस कमीशन की, तो यहाँ पर हम देखेंगे फाइनेंस कमीशन के साथ में बहुत सारे डील्स है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर सबसे पहले हम देखें फाइनेंस कमीशन को, तो फाइनेंस कमीशन हम देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 280 के अकॉर्डिंग एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसको प्रेसिडेंट के द्वारा बनाया जाता है और इसके एक चेयरमैन होते हैं, चार मेंबर्स होते हैं, जिनका काम होता है स्टेट और सेंटर के बीच में जो फाइनेंस है उनको कैसे डिवाइड किया जाए, सेंटर को कितना मिलना चाहिए, स्टेट को कितना मिलना चाहिए, और सेंटर में भी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स को, सेंटर से डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स को कैसे मिलना चाहिए, उसके भी कई क्राइटेरिया है। अगर हम बात करें फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की, तो उन्होंने जो क्राइटेरिया रखे थे वो तो 1971 का पॉपुलेशन कितना रहेगा, उसके कितना है उसके अकॉर्डिंग, जो फॉरेस्ट कवर है उसके अकॉर्डिंग। इसके अलावा हम देखेंगे तो उन्होंने ये दिखाया फिस्कल डेफिसिट किसी स्टेट का है, वो सब चीज़ें हैं। तो ये अभी फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की बात है। अब जैसे फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की बात करेंगे तो हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि फोर्टीन से अब हम फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन पे आ गए हैं। लेकिन अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो इस क्वेश्चन में हम देखेंगे पहला स्टेटमेंट तो सही है, उन्होंने क्या किया था कि जो सेंटर से स्टेट को जाने वाला जो पूल है उसके अंदर 32 से कितना कर दिया था उन्होंने इसको 42%। लेकिन अगर हम बात करेंगे सेक्टर स्पेसिफिक ग्रांट की, तो फाइनेंस कमीशन ने ऐसा कोई सेक्टर स्पेसिफिक ग्रांट की बात नहीं की थी। ऐसे में इसका केवल आंसर हो जाएगा ए, दैट इज वन ओनली। उसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है कि इकोनॉमी का पिछले एक डिकेड के अंदर, ये है लास्ट डिकेड, पिछले एक डिकेड के अंदर जो रियल जीडीपी है वो लगातार इंक्रीज हो रहा है। 2015 में एक क्वेश्चन आया था, देखिए क्वेश्चन ऐसे अभी भी बन सकता है, मैंने आपको बताया था पहले स्टार्टिंग इंट्रोडक्टरी लेक्चर के अंदर, उस इंट्रोडक्टरी क्लास में मैंने आपसे कहा था कि अगर हम देखेंगे तो यूपीएससी का कई बार क्या होता है, वो ट्रेंड पूछ रहा होता है, ट्रेंड एनालिसिस के लिए आपसे कह रहा होता है। तो पहली क्लास में हमने डिस्कस किया था, कुछ ऐसा ही क्वेश्चन था, उसमें क्या होगा जीडीपी का एक पर्टिकुलर डिकेड तक क्या सिस्टम रहेगा, क्या वो इंक्रीज हो रहा है लगातार, क्या वो डिक्रीज हो रहा है। तो देखिए कई बार हमको आइडिया नहीं होता है, लेकिन अगर हम उसके आसपास की कुछ ऐसी स्पेसिफिक इंसिडेंट को हम देखें, ध्यान के ध्यान में रखें, तो हमको ये पता चलेगा कि हम कॉमन सेंस लगा सकते हैं, एक इंटेलिजेंट गेस लगा सकते हैं। जैसे अभी 2020 में कोरोना क्राइसिस आया था और डेफिनेटली कोरोना क्राइसिस के कारण जो प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ है वो बिल्कुल से डिक्रीज हो गई थी, ऑलमोस्ट बंद हो गई थी कुछ समय के लिए। तो, तो ऐसे केस के अंदर हमको ये पता है कि जीडीपी है वो नेगेटिव चला गया था। और ये क्वेश्चन 2015 में आया था, एक डिकेड मतलब 2006 टू 15 तक की हम बात करें तो उस समय की अगर हम पूरी उस टाइम पीरियड को हम देखेंगे तो इस टाइम पीरियड में हम देख सकते हैं 26 टू 2015, तो इस टाइम पीरियड के अंदर हम देखेंगे इस 10 सालों के अंदर एक टाइम आया था दैट इज 2007-8 का फाइनेंशियल क्राइसिस। और ये जो फाइनेंशियल क्राइसिस था पूरे वर्ल्ड वाइड था और उसने पूरे वर्ल्ड को इम्पेक्ट किया था और इंडिया को भी इम्पेक्ट किया था। तो दैट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि अगर ऐसा कोई क्राइसिस आ रहा है तो उस केस के अंदर जीडीपी डेफिनेटली इंक्रीज तो नहीं करेगा, नेगेटिव तो नहीं गया था उस समय, लेकिन इंक्रीज नहीं कर रहा था, जीडीपी डिक्लाइन हो गया था, जो गुड्स एंड सर्विस का जो प्रोडक्शन था वो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कम हो गया था। दैट मीन्स ये इंक्रीज नहीं कर रहा। उसके बाद में दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि जो मार्केट प्राइस है, अब देखिए दो चीज़ है, एक तो बात करें रियल जीडीपी की और दूसरा है जीडीपी एट मार्केट प्राइस। इन दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है पहले ये समझ लेते हैं। तो इसको जीडीपी एट रियल प्राइस को हम कहते हैं जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट और दूसरा होता है उसको हम बोलते हैं जीडीपी एट मार्केट प्राइस। अब इस यहाँ पर ये चेंज कैसे आएगा, होगा ये कि एक पर्टिकुलर ईयर में जितने गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस हो रहे हैं तो उन गुड्स एंड सर्विस का वैल्यू निकाला जाता है बेस ईयर के अकॉर्डिंग। जैसे मान लेते हैं अभी के लिए जैसे बेस ईयर है ट्वेंटी ईयर इलेवन, टू थाउजेंड इलेवन के अंदर जितने भी गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस हुए हैं उन गुड्स एंड सर्विस का प्राइस जितना भी आएगा वो बेस ईयर मान लिया जाएगा। मान लेते हैं इन गुड्स एंड सर्विस का प्राइस है, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं हंड्रेड करोड़ रुपीज, हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, हंड्रेड करोड़ रुपीज इनका एग्जांपल है, इतना प्राइस है। दैट मीन्स हंड्रेड करोड़ के गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस हुए हैं। और ये जो हंड्रेड करोड़ है ये हम एक बार ये समझ लेते हैं कि इस हंड्रेड करोड़ के अंदर फिफ्टी कार्स प्रोड्यूस हुई है और फिफ्टी बाइक्स प्रोड्यूस हुई है। तो ऐसे केस के अंदर अब, और ये भी मान लेते हैं कि जो पर कार है उसका प्राइस मान लेते हैं वन करोड़ और वन पर बाइक है उसका प्राइस भी मान लेते हैं वन करोड़ लमसम। अब ऐसे केस के अंदर, हालांकि ये टेक्निकली इनकरेक्ट है, लेकिन समझने के लिए हम एक बिल्कुल से ऐसी डिजिट लेके चलते हैं कि हमको बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करना पड़े। अब देखिए अगर 2011 के अंदर इसका प्राइस ये है तो अब हम बात करते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की। अब 2023 में क्या होगा कि जब प्रोडक्शन होगा तो समय के साथ में, टाइम के साथ में इन गुड्स या फिर सर्विसेज के प्राइस भी क्या होंगे, इंक्रीज होंगे। तो बेस प्राइस के अकॉर्डिंग हमको क्या करना है, जो बेस ईयर हमने लिया है उस बेस ईयर के समय जो प्राइस है हमको 2023 का जब हम जीडीपी काउंट करेंगे तो उस समय भी हम केवल और केवल उसी प्राइस को लेंगे जो बेस ईयर के टाइम था, न कि आज के कंटेक्स्ट में। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं 2023 के अंदर भी वही आपका 50 कार्स प्रोड्यूस हुए हैं और वही आपकी 50 बाइक्स प्रोड्यूस हुए हैं।
पर बात क्या है कि अब पर कार का प्राइस हो गया टू करोड़ और पर बाइक का प्राइस भी मान लेते हैं हो गया टू करोड़। तो ऐसे केस के अंदर अगर हम बात करेंगे तो टोटल इनको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो टोटल आ जाएगा टू हंड्रेड करोड़। लेकिन ऐसे केस में हमने कह दिया कि जो बेस ईयर की कंपैरिजन हम देखेंगे तो जीडीपी डबल हो गई, लेकिन एक्चुअली में ये डबल नहीं हुई है, यहाँ पर केवल प्राइस डबल हुए बिकॉज ऑफ इन्फ्लेशन। तो ये जो प्राइस हम लेंगे यहाँ पर, इस प्राइस के ऊपर जो जीडीपी होगी उसको हम कहेंगे GDP at market price. That means inflation को ऐड करने के बाद में जो जीडीपी आती है that is known as GDP at current price, sorry market price नहीं, जीडीपी एट करंट प्राइस। और जब हम बात करेंगे बेस ईयर की तो that is GDP at real term, sorry factor cost अलग चीज हो जाएगा, GDP at real price and GDP at market price. That means हम ये कह सकते हैं जो जीडीपी एट रियल कॉस्ट है उसमें अगर हम इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर देते हैं, इन्फ्लेशन को ऐड कर लेते हैं, तो हमको मिलने वाला जो जीडीपी होगा उसको हम कह देंगे जीडीपी एट करंट प्राइस। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, GDP at current price, GDP at real cost. GDP at real cost या रियल प्राइस का मीनिंग होगा जो बेस ईयर है उस बेस ईयर में जो गुड्स एंड सर्विस का वैल्यू था उसको हम उसी के अकॉर्डिंग काउंट करेंगे। जैसे हमने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का एग्जांपल लिया तो यहाँ पर फिफ्टी कार एंड फिफ्टी बाइक्स अगर प्रोड्यूस हुई है तो उस केस में जीडीपी यहाँ पर ट्वेंटी इलेवन के बेस ईयर के अकॉर्डिंग कितना हो जाएगा, वापस हंड्रेड करोड़ ही होगा, न कि ज़्यादा होगा। लेकिन अगर हम इन्फ्लेशन को एडजस्ट करके हम देखें इनका प्राइस इंक्रीज हुआ है तो यहाँ पर इसका जीडीपी कितना आ रहा था टू हंड्रेड करोड़। दैट मीन्स ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का जीडीपी एट रियल कॉस्ट तो कितना हो जाएगा हंड्रेड करोड़, लेकिन जीडीपी एट करंट प्राइस कितना हो जाएगा दैट इज टू हंड्रेड करोड़। तो इस कारण से हम कह सकते हैं कि जीडीपी एट करंट प्राइस और जीडीपी एट रियल कॉस्ट में जो डिफरेंस है वो है इन्फ्लेशन का। अब हम आ जाते हैं अपने इस क्वेश्चन के ऊपर। हमने पहला स्टेटमेंट डिस्कस कर लिया था कि जीडीपी एट रियल कॉस्ट, क्योंकि हमने देखा था जब गुड्स एंड सर्विस के प्रोडक्शन अगर कम हो रहा है टू थाउजेंड एट के फाइनेंशियल क्राइसिस के कारण रिसेशन आया था उसके कारण, तो डेफिनेटली स्टेडिली इंक्रीज तो नहीं कर रहा। स्टेडिली इंक्रीज करने का मतलब क्या हो गया कि मान लो एक साल में फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट, दूसरे में सिक्स परसेंट का, तीसरे में सेवन परसेंट का, दैट मीन्स लगातार क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है। और लेकिन ऐसा नहीं हुआ था, सिक्स एट परसेंट नाइन परसेंट से हम सीधे एट परसेंट नाइन परसेंट से हम सीधे सेवन परसेंट पे आए थे, सिक्स परसेंट में आए थे, तो ये सिचुएशन हो गई थी। लेकिन जो जीडीपी एट मार्केट प्राइस है उस केस में क्या होगा, इन्फ्लेशन उस समय इंक्रीज हो रहा था और इन्फ्लेशन के कारण गुड्स एंड सर्विस का जो प्राइस है वो इंक्रीज हो रहा था, इसलिए ऐसा लग रहा था कि जीडीपी एट मार्केट प्राइस है वो क्या कर रहा था, लगातार इंक्रीज हो रहा था। उस केस में दूसरा स्टेटमेंट आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा टू ओनली। उसके बाद में हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन ये है कि अगर किसी कंट्री के अंदर टैक्स टू जीडीपी रेशियो वो अगर डिक्रीज होता है तो वो किस चीज़ को शो करता है, किस चीज़ को इंडिकेट करता है। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं टैक्स टू जीडीपी क्या होता है। अगर हम बात करें टैक्स टू जीडीपी की, मतलब जो किसी कंट्री का साइज है जीडीपी का, उसके कंपैरिजन में टोटल टैक्स कितना मिला है। फॉर एग्जांपल हम अगर ये कहें कि मान लेते हैं वही हंड्रेड करोड़ अपनी इंडियन जो अपने इंडिया है उसका जीडीपी का साइज है हंड्रेड करोड़ रुपीज, और हमको जो टैक्स का कलेक्शन हुआ है दैट इज मान लेते हैं टेन करोड़, तो उस केस में हम कहेंगे टैक्स टू जीडीपी रेशियो कितना हो गया, टेन परसेंट। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर टैक्स टू जीडीपी रेशियो कम हो रहा है, इसका मीनिंग क्या है? तो देखिए जीडीपी का मीनिंग हमने अभी देखा कि जो किसी पर्टिकुलर ईयर में जो गुड्स है और उसके साथ में जो सर्विसेज है, और गुड्स और सर्विसेज का जो प्रोडक्शन हो रहा है उसको हम कह देंगे, उसका जो प्राइस है फाइनल गुड्स एंड सर्विस का, उसको हम कह देंगे जीडीपी। अब जितना ज़्यादा गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस होगा डेफिनेटली उतना ही गवर्नमेंट को डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्स मिलने वाला है। लेकिन क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्स ऐसे कि गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस होगा तो लोग उसको परचेज करेंगे, सेल करेंगे, उस केस के अंदर डायरेक्ट टैक्स ऐसे कि अगर गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस हो रहा है तो डेफिनेटली कंपनीज को भी क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। और अगर ये डिक्रीज हो रहा है तो इसका मीनिंग ये होगा कि गुड्स एंड सर्विस का जो प्रोडक्शन है वो कम हो रहा है और इस कारण से टैक्स टू जीडीपी भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो सबसे पहला क्या हो जाएगा इसका meaning, slowing in economic growth rate. अब बात करते हैं दूसरे एस्पेक्ट के ऊपर। दूसरा एस्पेक्ट ये कहता है कि less equitable distribution of national income. National income का मीनिंग क्या होगा, जो अपने नेशनल्स के द्वारा प्रोड्यूस किए, जो गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस किए गए हैं उनका टोटल वैल्यू। इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन से टैक्स टू जीडीपी रेशियो का डायरेक्ट कोई लिंक नहीं है। कई बार ये भी पॉसिबल है कि इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन तो है, लेकिन अगर गुड्स एंड सर्विस का प्रोडक्शन कम हो रहा है तो डेफिनेटली टैक्स भी कम मिलेगा। दैट मीन्स ये वाला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर केवल क्या हो जाएगा, वन ओनली। उसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो 2016-15 के अंदर लोन 15-16 के अंदर लॉन्च की गई थी, उसका मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थे? तो हम देखेंगे जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना थी जो इम्प्लीमेंट किया गया था, यहाँ पर per crop sorry per drop more crop की बात की गई है कि आप उस जो वाटर है उसका, सॉरी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की बात करें, सॉरी हम बात कर रहे हैं इंश्योरेंस स्कीम है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। तो यहाँ पर क्या है कि गवर्नमेंट ये चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा फार्मर्स को उनका प्राइस इन, उनका इनकम इंक्रीज हो और इस कारण से उनको श्योरिटी मिले कि वो जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो क्रॉप प्रोड्यूस कर रहे हैं, उस क्रॉप को लेकर वो उनको श्योरिटी रहे कि इन केस अगर कोई भी नेचुरल डिजास्टर हुआ, किसी भी प्रकार का डिजास्टर हुआ या फिर कोई भी ऐसा डिजास्टर क्रिएट हुआ कि जिसके कारण उनकी फसल खराब हो रही है, जैसे मान लो कि जानवरों ने हमला कर दिया उस कारण से। तो ऐसे में फार्मर्स को एक श्योरिटी होनी चाहिए कि उनकी फसल किसी भी कारण से या तो उनको इनकम देगी या फिर गवर्नमेंट की तरफ से उनको क्या एक सिक्योरिटी रहेगी। क्यों? क्योंकि एग्रीकल्चर अब एक ल्यूक्रेटिव प्रोफेशन नहीं रहा है और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे हम देख रहे हैं कि एनवायरमेंटल क्राइसिस के कारण ये चीज़ें और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। तो ऐसे केस के अंदर गवर्नमेंट ने क्या किया कि फाइनेंशियल इंक्लूजन का भी इसमें काम होगा कि अगर किसी को फाइनेंस मिल रहा है, किसी को इंश्योरेंस अगर हम कवर कर पा रहे हैं तो डेफिनेटली उस इंश्योरेंस कवरेज के कारण क्या हो रहा है, वहाँ पर फार्मर का एक टेंडेंसी होगा कि वो एक रिस्क ले सके, एक पर्टिकुलर ऐसी क्रॉप को ग्रो कर सके। अब क्वेश्चन ये आया था कि जब हम बात करेंगे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की, तो उस केस के अंदर पहला तो ये था कि पहले स्टेटमेंट में ये कहा कि प्रीमियम ऑफ टू परसेंट, जबकि ऐसा नहीं था, उसमें ये था रबी, खरीफ और इसके अलावा जो आपका कॉमर्शियल क्रॉप है उनके लिए अलग अलग था, one point five percent, two percent and three percent का फार्मर्स को अपनी तरफ से एक प्रीमियम देना होता था। तो यहाँ पर केवल टू परसेंट वाला प्रीमियम है तो स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और दूसरा स्टेटमेंट में ये कहता है कि पोस्ट हार्वेस्ट, अगर मान लो साइक्लोन की कंडीशन में, मतलब पोस्ट हार्वेस्ट से मीनिंग क्या होगा कि जैसे ग्रो करी, ग्रो करने के बाद में फसल को कट किया, कट करने के बाद रखा, लेकिन साइक्लोन आ गया, बारिश आ गई, फसल खराब हो गई, तो उस केस के अंदर क्या होगा, क्या ये उसको कवर करेगा? बिल्कुल करने वाला है। और इस कारण से स्टेटमेंट नंबर टू क्या हो रहा है, सही हो रहा है। उसके बाद में हम चलते हैं प्रधानमंत्री जनधन योजना की ओर। प्रधानमंत्री जनधन योजना उस समय लॉन्च की गई थी, उस समय उसका मेन पर्पज था कि कैसे भी करके फाइनेंशियल इंक्लूजन लेकर आना है, जो डिफरेंट डिफरेंट स्कीम चल रही है, डिफरेंट मतलब गवर्नमेंट का उद्देश्य था फाइनेंशियल इंक्लूजन लेके आना, ताकि इस फाइनेंशियल इंक्लूजन के थ्रू जो भी स्कीम्स है गवर्नमेंट की, उन गवर्नमेंट की स्कीम्स का लोगों तक प्रॉपर फ़ायदा पहुंचा सके, प्रॉफिट पहुंचा सके। उसमें क्या हुआ था, प्रधानमंत्री जनधन योजना को इन्होंने लॉन्च किया था। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए एक मिशन है, जिसका यूज़ करके हम अलग अलग फाइनेंशियल सर्विसेज जैसे बैंकिंग के अंदर क्रेडिट फैसिलिटीज़ है, इंश्योरेंस फैसिलिटीज़ है, ये सब चीज़ें अवेलेबल करवा सके। इसके अलावा आप डिपॉजिट कर सको। और प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पर जीरो बैलेंस अकाउंट की फैसिलिटी भी दी गई है। हर एडल्ट के पास में एक अकाउंट होना चाहिए जो जीरो बैलेंस अकाउंट होगा, जिसके थ्रू वो पेंशन भी ले सकते हैं, पेंशन का यूज़ भी कर सकते हैं। इसके अलावा आगे धीरे धीरे उसके थ्रू अगर इंश्योरेंस कवरेज है, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस है, डेथ इंश्योरेंस है, वो भी प्रोवाइड किया जा रहा है। दैट मीन्स जितनी भी फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए जो रिक्वायर्ड सर्विस होती है वो सारी की सारी प्रधानमंत्री जनधन योजना के द्वारा प्रोवाइड की जा रही है। Credit facility, debit facility, zero balance account है, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है टेन थाउजेंड तक, हालांकि उसका एक टेन्योर है। उसके बाद में अगर हम देखेंगे तो इंश्योरेंस है, पेंशन है, ये सब चीज़ें अवेलेबल है। तो ये फाइनेंशियल इंक्लूजन की ओर ये शो करता है। तो उस केस में हम कह देंगे कि अगर ऐसा कुछ किया जा रहा है तो यहाँ पर कंट्री में फाइनेंशियल इंक्लूजन को प्रमोट करने के लिए किया जा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Accelerated irrigation fund benefit programme जो लॉन्च किया था nineteen sixty, nineteen ninety six to nineteen ninety seven के अंदर पुअर फार्मर्स को लोन देने के लिए किया गया था। जी ऐसा नहीं है, जो ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया था ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट से स्टेट गवर्नमेंट को, सेंट्रल टू स्टेट गवर्नमेंट को ये जो लोन देने के लिए किया गया था वो लोन था जो मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट है, जो मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट है उन मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स को लोन प्रोवाइड करने के लिए इसको यूज किया गया था, इसको लॉन्च किया गया था, ताकि जो अगर वो ख़त्म होने वाले ऑलमोस्ट कंप्लीशन की स्टेज पे हो तो इस तरीके को वो एक्सीलरेट, एक्सीलरेटली उसको बढ़ावा देकर बहुत जल्दी उसको कंप्लीट किया जा सके। तो इस केस में पुअर फार्मर्स के लिए नहीं था, तो पहला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दूसरे अगर स्टेटमेंट की बात करें तो कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम है, बिल्कुल ये सही था, सेवेंटी फोर सेवेंटी फाइव में लॉन्च हुआ था, जो कि वाटर यूज़ की जो डेफिशिएंसी है उसको मैनेज करने के लिए किया गया था। तो ये है क्योंकि कमांड एरिया के अंदर क्या होता है, एक एरिया होता है, उस एरिया को हम कैसे ना कैसे मैनेज करते हैं वाटर कंजर्वेशन के बिहाफ से। तो दूसरा स्टेटमेंट ये हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओनली बी। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि इंडिया के अंदर जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है उन एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की मार्केटिंग को कैसे मैनेज किया जाता है, कौन मैनेज करता है। ध्यान रहे जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट का जो मार्केट को मैनेज करने का काम है उन प्रोडक्ट की मार्केट्स को मैनेज करने का काम करता है स्टेट गवर्नमेंट। स्टेट गवर्नमेंट के अंदर वो चीज़ें आती है, तो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर एपीएमसी एक्ट है, उसके द्वारा इसको मैनेज किया जाता है। यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, APMC act enacted by states. Central government केवल model agriculture product market commodity act दे सकती है कि हमारी तरफ से ये है, एक मॉडल दे सकती है। वहाँ पर अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग दिया है, तो यहाँ पर लेकिन अल्टीमेटली स्टेट्स डिसाइड करेंगे। और ध्यान रहे इसी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट मार्केट कमेटी की कई सारी लेक्यूनाज के कारण गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली ट्वेंटी ट्वेंटी में कुछ बिल्स भी लेके आए थे, लेकिन फार्मर्स के विरोध के कारण उन सबको क्या कर दिया गया, गवर्नमेंट के द्वारा वापस लेना पड़ा। इसकी हम चर्चा करेंगे जब हम कभी एग्रीकल्चर वाला टॉपिक डिस्कस करेंगे तब। हालांकि इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका बी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं कि इंडिया के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नीति आयोग की जगह कौन सा नया बॉडी, मतलब सॉरी प्लानिंग कमीशन की जगह नीति आयोग को लेके आया था। तो क्वेश्चन ये आया था कि नीति आयोग किसको रिप्लेस कर रहा है, तो ये तो बिल्कुल से सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन है, प्लानिंग कमीशन की जगह आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहते हैं कि अगर आरबीआई एसएलआर जो है उसको फिफ्टीन बेसिस पॉइंट से रिड्यूस कर दे तो क्या होने वाला है। तो पहले हम ये समझते हैं एसएलआर क्या होता है। हमने हालांकि लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। एसएलआर का मीनिंग होता है कि बैंक्स है, बैंक्स को अपने जो टोटल एनडीटीएल है उस एनडीटीएल का एक सर्टेन परसेंटेज या तो कैश की फॉर्म में या गोल्ड की फॉर्म में या फिर गवर्नमेंट सिक्योरिटी की फॉर्म में अपने पास में रखना होगा, अपने पास रखना होगा। ये तो है आपका एसएलआर। अब हम कहें कि आरबीआई ने अगर 50 बेसिस पॉइंट के ऊपर इनको कम कर दिया, 50 बेसिस पॉइंट का मतलब क्या होगा, 0.5%। अगर आरबीआई इसको 50 बेसिस पॉइंट पे कम कर देता है तो इसका मीनिंग क्या होगा, मान लेते हैं किसी बैंक के पास में एनडीटीएल है 100 करोड़ और एसएलआर का जो वैल्यू है मान लेते हैं वो है आपका 18%, दैट इस कारण से हो गया कितना, 18 करोड़। अब गवर्नमेंट ने अगर आरबीआई ने इसको अगर 17.5 कर दिया 18 की जगह, तो 18 से कितना इसको बैंकों को कितने पास कितना रखना पड़ेगा अपने पास में, 17.5%। और जब बैंक्स इसको 17.5% के ऊपर 17.5 करोड़ रखेंगे तो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ 50 लाख क्या हो जाएगा उनके पास में अवेलेबल हो जाएगा कि वो एक्स्ट्रा लोन दे सके। तो ऐसे केस में अगर एसएलआर डिक्रीज होता है तो मार्केट में लिक्विडिटी इंक्रीज हो जाएगी, ये तो कंफर्म है। लेकिन बात करें इन ऑप्शंस की, तो इन ऑप्शंस में ये देखो क्वेश्चन क्या है कि लिक्विडिटी तो इंक्रीज होगी, लेकिन क्या गारंटी है कि जैसे लिक्विडिटी इंक्रीज होगी ड्रेस्टिकली अपना जीडीपी ग्रोथ इंक्रीज हो जाएगा? डेफिनेटली ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। फॉरेन इन्वेस्टर इंडिया के अंदर ज़्यादा कैपिटल इंट्रोड्यूस करेंगे, बिल्कुल से ऐसा भी नहीं हो सकता। हाँ, पॉसिबल है कि शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक ये अपना रेट है वो कम कर दे, लेंडिंग रेट है वो कम कर दे, पॉसिबल है, मे कट, कंफर्म नहीं करेंगे। अगर यूं कह दे कि मस्ट कट, ये तो शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक की डिस्क्रिशनरी पावर है, वो कम करते हैं या नहीं करते। इसी कारण से एक इश्यू आया था, दैट इज कि जो लेंडिंग रेट है उस लेंडिंग रेट के अंदर ट्रांसमिशन कैसे हो रहा था, ट्रांसमिशन ऑफ रेट। तो यहाँ पर वो हम एक टॉपिक आएगा उसमें हम डिस्कस करेंगे। उसके अंदर जो आरबीआई है, आरबीआई कई बार क्या करता है, पॉलिसी रेट को कम करता था, रेपो रेट को कम करता था, लेकिन उसके कंपेरिजन बैंक क्या करते, कट नहीं, कम नहीं करते थे। तो ट्रांसमिशन ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी का इशू क्रिएट हुआ था कि उस समय क्या किया जाए। उसके बाद में आरबीआई ने अलग अलग मैकेनिज्म अडॉप्ट किया। जब उस टॉपिक्स पे आएंगे नेक्स्ट ईयर के क्वेश्चंस के अंदर तो हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। अगर हम बात करें indian economy की के सेंस में, तो यहाँ पर कौन कौन से कंपोनेंट है जो मॉनेटरी पॉलिसी से बिलोंग करते हैं, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। वैसे मॉनेटरी पॉलिसी के दो पार्ट होते हैं, पहला पार्ट उसको हमने कहा था क्वांटिटेटिव, दूसरा पार्ट उसको हमने कहा था क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव की बात करें, repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR, open market operation, ये सब चीज़ें, मार्जिन स्टैंडिंग फैसिलिटीज़ की हमने बात की थी। और अगर बात करें क्वालिटी क्वालिटेटिव, तो वहाँ पर हमने देखा था मोरल सिचुएशन है, क्रेडिट रेशनिंग है, या फिर जो आपका प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग वगैरह है, या फिर मार्जिनल जो भी मार्जिनल रिक्वायरमेंट है, ये सारा इसका किसका एस्पेक्ट हो जाएगा आपका क्वालिटेटिव का। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि कौन कौन से एस्पेक्ट है जो कि indian economy में मॉनेटरी पॉलिसी के पार्ट है। हमने देख लिया बैंक रेट है, पब्लिक, और इसके अलावा आपका है ओपन मार्केट ऑपरेशन। ये दोनों के दोनों मॉनेटरी पॉलिसी के क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट से बिलोंग करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वन एंड टू। अगर बात करें public debt and public revenue की, तो ये दोनों की दोनों फिस्कल पॉलिसी रेट से बिलोंग करते हैं, न कि मॉनेटरी पॉलिसी से। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है कि अगर इन्फ्लेशन हो रहा है इंडिया के अंदर तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का काम कौन सा, मतलब कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो इस केस के अंदर हमने देख लिया था ये तो कि अगर हम बात करें इन्फ्लेशन की तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का काम कौन करता है? गवर्नमेंट और आरबीआई दोनों। और साथ साथ में इन्फ्लेशन को अगर मैनेज करना है तो मार्केट के अंदर मनी का जो सर्कुलेशन है उसको क्या करना पड़ेगा? डिक्रीज करना पड़ेगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है I R E D A, Indian renewable energy development agency. इसके बारे में क्वेश्चन है। तो ये क्या एक पब्लिक डेवलपमेंट कंपनी है। उसके बाद में क्वेश्चन ये है कि नॉन बैंकिंग फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है, तो उस केस के अंदर हम कह देंगे इसका दोनों सही है क्योंकि ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, उसके अंदर एन बी एफ आई के काम करेगी, ये लोन प्रोवाइड करने का काम कर रही है। उसके बाद में चलते हैं और आई थिंक, अ, यहाँ तक ये क्वेश्चन थे। Thank you, thank you very much अब तक जो हमने डिस्कस किया उसके लिए। आगे हम लेकर आएंगे 2016 का क्वेश्चन पेपर, वहाँ से हम डिस्कस करेंगे क्या सिचुएशन रहती है, कैसे UPSC ने अपना ट्रेंड बदला है, कैसे एनालिसिस हमको उसका करना है और उससे हम क्या सीख सकते हैं। Thank you, thank you very much.